तो बजट TWS की बात करें तो यहाँ पे नॉइस की तरफ से एक नया TWS लॉन्च हुआ है जो कि है बड्स VS104। इसका मैं फुल unboxing और रिव्यू करने वाला हूँ। तीन दिन से मैं यूज कर रहा हूँ और साथ ही साथ यहाँ पे मेरा जो है ना इंप्रेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, क्या ये लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, सब कुछ बात करेंगे। तो चलिए किक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं Fresh Updates। अगर मेरा कंटेंट अच्छा लगे लाइक कमेंट सब्सक्राइब वगैरह बाद में, बट एक चीज टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना, at the rate Fresh Updates मेरा हैंडल है, नीचे भी आपको लिंक मिल जाएगा, बट सर्च कर सकते हो Fresh Updates, आपका मेरा चैनल मिल जाएगा, जाके झटपट ज्वाइन करना और मैं अमेजिंग डील्स वगैरह मैं शेयर करता हूं। तो अभी बात करते हैं इस बॉक्स की। तो देखो यार, ये मैंने अमेजॉन से ऑर्डर किया था, जिस दिन ये लॉन्च हुआ उसी दिन मैंने ऑर्डर कर दिया, नेक्स्ट दिन आ गया था। आज टोटल तीन दिन हो चुके हैं और इसका रिव्यू मैं अभी करने वाला हूं। तो अभी अगर unboxing की बात करें तो ये रहा कुछ ऐसा आप लोग को बॉक्स मिलता है। तो बॉक्स ऐसी पैकेजिंग में आती है, ऊपर नॉइस की ब्रांडिंग है, नीचे आप लोग को बड्स VS104 लिखा गया है और साथ ही साथ यहाँ पे साइड में डिजाइन इन इंडिया लिखा है। बॉक्स की बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर भी आपको ब्रांडिंग मिलती है VS104 की, थर्टीन एम एम के ड्राइवर है। उसके बाद यहाँ पे ब्लूटूथ 5.3 दिया गया है, क्यों पता नहीं, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो यहाँ पे सारी चीजें जो है ना अमेजॉन के अंदर 5.2 ही ब्लूटूथ दिया गया है, बॉक्स के अंदर लिखा है 5.3, I don't know. और उसके बाद यहाँ पे अगर प्राइस की बात करें तो 3499 इसकी प्राइसिंग लिखी गई है, बट ये मुझे 999 में देखने को मिल रहा था, जो मैंने फर्स्ट सेल में इसको खरीद लिया। तो बॉक्स को खोलते ही यहाँ पे बहुत सारी पर्चियां मिल जाती है। फर्स्ट यहाँ पे यूजर मैनुअल एक मिल जाएगा, उसके बाद यहाँ पे वारंटी के लिए वारंटी कार्ड है जिसकी मदद से आप लोग रजिस्टर कर पाओगे। एंड then यहाँ पे कैसे आपकी डिवाइस को कनेक्ट करना है फोन के साथ, उसका एक यहाँ पे गाइड, एक लीफलेट दिया गया है। एंड then यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज है जो कि है नॉइस की स्टिकर, जो कहीं पे स्टिक करना है कर सकते हो, ब्लैक व्हाइट दोनों कलर्स में आप लोग को मिल जाती है। उसके बाद बॉक्स के बीच में आप लोगों को छोटा सा जो है हमें छुटकू सा एक TWS केसिंग देखने को मिल जाता है, जो कि मुझे बहुत ज्यादा कॉम्पैक्ट और बहुत बेहतरीन लगा फर्स्ट लुक के अंदर। बीच में सिर्फ एक आप लोगों को नॉइस की ब्रांडिंग दी गई है। साइड में एक छोटा सा पाउच भी आप लोग को मिल जाता है, उसको अगर आप लोग खोलते हो तो यहां से निकलता है एक टाइप सी का केबल, जो कि यहाँ पे टाइप सी दिया गया है, जो कि बहुत सही चीज है। अलॉन्ग विद दैट यहाँ पे आप लोगों को ईयर मफ्स भी बहुत सारी देखने को मिल जाती है, small size, medium size, large size और अलग अलग कलर वेरिएंट्स में आप लोग को बहुत सारी दी गई है, जो कि आप लोग आपके कलर प्रीफरेंस के अकॉर्डिंग आप खुद यहाँ पे लगा सकोगे। तो यहाँ पे अगर चार्जिंग केस की फर्स्ट बात करते हैं फर्स्ट इंप्रेशन में, तो मुझे बहुत ज्यादा सही लगा। यहाँ पे बहुत ही लाइट वेट है विद TWS, इसकी वेट लगभग आप लोग को 37 ग्राम्स के आसपास है, तो आप लोग इसको आसानी से कैरी कर सकते हो। बहुत ही छोटा है, आपके पाम के अंदर ये आसानी से बैठ जाता है और ये आप इजीली पॉकेट के अंदर कैरी कर सकते हो। बीच में आप लोगों को नॉइस की ब्रांडिंग मिलती है और यहाँ पे एलईडी इंडिकेटर्स है, चार आप लोगों को छोटे एलईडीज दी गई है, जिसकी मदद से आपको अंदाजा लग जाएगा कि यहाँ पे चार्ज कितनी बची है या फिर चार्ज करनी है, ये सारी चीजें। तो यहाँ पे टाइप सी का आपको पोर्ट मिल जाता है, जिसकी मदद से आप लोग इसको आसानी से चार्ज वगैरह करना है कर सकते हो। यहाँ पे केबल दिया गया है और यहाँ पे मैनुअल में डायरेक्टली लिखा गया है कि यहाँ पे चार्जिंग अगर करना चाहते हो तो फाइव वोल्ट टू एम्पायर के चार्ज से आप चार्ज कर सकते हो। TWS के केस की ओपनिंग की बात करें तो इसको आप लोग आसानी से एक उंगली से ओपन कर सकते हो, एक उंगली से क्लोज कर सकते हो, तो इस पे आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं आने वाला, तो ये चीज सही है। और इस पे एक जो है ना डायरेक्टली कनेक्ट होने वाला फीचर भी यहाँ पे दिया गया है, जो कि IWP feature जो बोट कहता है वैसा ही है, इंस्टेंट वेक का फीचर मिल जाता है। ये ढक्कन खोलोगे तो ये डायरेक्टली कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे इस TWS को आपको निकालने की भी जरूरत नहीं, अगर पेयर करके रखा है तो डायरेक्टली वो ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा with your phone. TWS के प्लेसमेंट की बात करें तो ये बहुत ही आसानी से प्लेस हो जाता है। यहाँ पे सिर्फ आपको इसके अंदर डालना है, ये ऑटोमेटिकली प्लेस हो जाएगा और ऑटोमेटिकली इस डिवाइस को चार्ज करने लगेगा जब आप इसकी लीड को क्लोज करोगे। तो बहुत ईजी टू यूज है, रिमूव करने में भी कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे इसके अंदर रखने के लिए भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाला। उसके बाद ओवरऑल अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो बिल्ड क्वालिटी वाइज इसकी केसिंग की मैट फिनिश में दिया गया है। यहाँ पे कोई भी शाइनी फिनिश आप लोग को नहीं दिया जाता। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही लाइट वेट है, जिसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा केसिंग के ऊपर। तो TWS के डिजाइन की अगर बात करते हैं तो डिजाइन वाइज मुझे सही लगी, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे बीच में सिर्फ आप लोग को नॉइस की ब्रांडिंग मिलती है और नीचे आप लोग को एलईडी इंडिकेटर्स मिल जाती है अलॉन्ग विथ माइक। और साथ ही साथ यहाँ पर आप लोग को टच कंट्रोल भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से यहाँ पे थोड़ा जो है ना कर्व डिजाइन में दिया गया है, जिसकी मदद से आप लोग आसानी से यहाँ पे टच कंट्रोल यूज करना है तो इससे आप लोग आसानी से टच कंट्रोल यूज कर सकते हो। एंड ओवरऑल डिजाइन की बात करें तो ये कंप्लीट प्लास्टिक बॉडी के साथ आता है, मैट फिनिश लुक है और देखते में बहुत ज़्यादा सिंपलिस्टिक लुक आपको प्रोवाइड कर देगा। और इस बॉक्स के अंदर आप लोगों को बहुत सारी ईयर मफ्स देखने को मिल जाती है। अगर आपको कोई भी अलग ईयर मफ्स यहाँ पे लगानी है तो वो भी आप आसानी से यहाँ पे रिप्लेस करके लगा सकते हो according to your ear size. अभी TWS के फिटिंग्स और कंफर्ट की बात करते हैं तो देखो यार, यहाँ पे ये जो TWS है मैंने बहुत टाइम लगा के रखा था इसको, दो तीन घंटे शायद मैंने गाने वाने सुने, यूट्यूब वीडियोस वगैरह देख रहा था, तो इसके अंदर मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आया रिगार्डिंग कंफर्ट एक्सेट्रा। अगर आपका कान छोटा है तो शायद से आपको दिक्कत आ सकता है क्योंकि इसका हेड थोड़ा आपको बड़ा साइज में देखने को मिलता है, बट मेरे केस में ऐसा कुछ नहीं था। तो ये कंप्लीटली सब्जेक्टिव है कि ये आपके कान में अच्छा फिट होगा या नहीं होगा। बट 999 रुपीज़ में जो है ना बहुत ही अच्छी आप लोग को एक TWS देखने को मिल जाती है जो कि बजट के अंदर बहुत ज़्यादा सही है। नॉइज बड 104 की अगर मैं यहाँ पे फीचर की बात करूँ तो फीचर देखो यार, यहाँ पे थर्टीन एम एम की आपको ड्राइवर मिल जाती है, इंस्टा चार्ज का आप लोग को फीचर मिलता है। अलॉन्ग विद दैट यहाँ पे कोडेक की बात करें तो SBC और AAC दोनों कोडेक आप लोग को यहाँ पे मिल जाएगी, जो कि आप लोग को अच्छी खासी आप लोग को ऑडियो क्वालिटी यहाँ पे प्रोवाइड करवा देगा। अलॉन्ग विद दैट यहाँ पे ब्लूटूथ 5.2 का सपोर्ट मिलता है और सारी चीजें मैं आप लोग को एक एक करके वीडियो के अंदर आगे बताऊंगा। तो अभी म्यूजिक क्वालिटी की बात करते हैं तो वो सबसे इंपॉर्टेंट है। TWS ले रहे हो बजट में तो म्यूजिक आपको सुननी है, तो देखो यहाँ पर जो है ना लाउडनेस बहुत ज्यादा सही है। यहाँ पे हंड्रेड परसेंट में आप सुन नहीं सकते, मफल थोड़ा हो जाता है, 90% तक आपको जो अच्छा वॉल्यूम में प्रोवाइड करेगा, बहुत ही लाउड हो जाता है। मैं रिकमेंड करूंगा 80 तक आप रखो, आपको जो है डिसेंट म्यूजिक यहाँ पे सुनाई देगा। बेस की बात करें, बेस एवरेज से अच्छा है बट उतना थम्पिंग बेस आप लोगों को नहीं मिलेगा। उसके बाद ट्रिबल की बात करें तो ट्रिबल यहाँ पे बहुत अच्छी दी गई है। और क्लैरिटी, क्लैरिटी वाइज देखो मैं कहूँगा उतना आप लोगों को महंगा ये TWS है नहीं, तो उसके अकॉर्डिंगली इसकी जो म्यूजिक क्वालिटी है वो मुझे सही लगी। यहाँ पे जो वोकल्स है अच्छी तरीके से आपको सुनाई देती है, बट ये थोड़ा इंप्रूव हो सकता था, बट यहाँ मैं 999 में मैं इससे बेटर एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा था। तो ये आप लोग को एक डिसेंट सा जो है ना म्यूजिक आउटपुट दे देता है, जहां पे आप अगर थम्पिंग बेस आपको पसंद है तो ये मत लेना, इसको आप इग्नोर कर सकते हो। तो ये गेमिंग TWS तो है नहीं, बट यहाँ पे मैंने कॉल ऑफ ड्यूटी का थोड़ा बहुत टेस्ट किया तो आप लोग ये खुद देख लीजिए।
तो जैसे कि आप लोगों ने गेमिंग की इस वीडियो के अंदर देखा, यहाँ पे जो गोली की आवाज़ है उसका जो साउंड है थोड़ा डिले आपके ओर आ रहा है। तो यहाँ पे जो है ना ये गेमिंग के लिए उतना ज़्यादा सही नहीं है, इसको आप लोग अवॉइड कर सकते हो फॉर गेमिंग। और यहाँ पे गेमिंग का कोई भी फीचर आप लोग को देखने को नहीं मिलता है, तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना। अभी बात करते हैं कॉलिंग के लिए। तो कॉलिंग के लिए देखो यार, मैंने नॉर्मली रूम के अंदर यहाँ पे टेस्ट किया और बाहर में जाके ट्रैफिक के अंदर भी इसको टेस्ट करके देखा, तो यहाँ पे कॉलिंग क्वालिटी ठीक है, जो रिसिपिएंट है उसको अच्छी तरीके से कॉल यहाँ पे सुनाई दे रही है। तो मेरे ओर की रिकॉर्डिंग मैं आप लोग को सुना देता हूँ जो कि मैंने यहाँ पे रिकॉर्ड करके रखा था, तो वो आप लोग सुन के जज कर सकते हो।
हेलो, एक्चुअली मैंने अभी कॉल किया था, एक नॉइस का नया ईयरबड्स आया हुआ है जो कि 104 है, इसका कॉलिंग टेस्ट करने वाला हूँ।
हाँ।
तो अभी जो मैं बात कर रहा हूँ आसानी से सुनाई दे रहा है। मैं एक्चुअली रूम के अंदर हूँ, फैन पूरा फुल स्पीड में चल रहा है, तो साउंड अच्छी तरीके से तुम्हारे एंड में आ रहा है कि नहीं?
हाँ, आ रहा है।
कोई भी साउंड मतलब खराब क्वालिटी आ रहा है क्या?
नहीं, ऐसा तो नहीं है।
सही है ना, ठीक है। उसके बाद मैं थोड़ा ट्रैफिक का साउंड भी यहाँ पे ऐड करता हूँ, तो उसके बाद बोलना कि ऑडियो कैसा आता है। तो यहाँ पे अभी ट्रैफिक का साउंड आ गया, तो मेरा ऑडियो अभी क्लियर आ रहा है कि नहीं आ रहा है?
हाँ, मैं सुन पा रही हूँ।
और ट्रैफिक का साउंड?
वो भी आ रहा है।
लेकिन मेरा आवाज़ पूरा क्लियर आ रहा है ना?
हाँ, पूरा क्लियर है।
तो यहाँ पे ट्रिपल नाइन रुपीज़ के अंदर जो है ना बहुत ही अच्छी माइक क्वालिटी आप लोग को मिल जाती है। यहाँ पे कॉल क्वालिटी आपको डिसेंट सा मिल जाता है। और अगर आप लोग नॉर्मली इस माइक से रिकॉर्ड करना चाहते हो तो ये रहा एक रिकॉर्डिंग सैंपल जो आप खुद सुन सकते हो जी इसकी माइक की रिकॉर्डिंग आपको कैसी सुनने को मिलती है।
तो ये जो रिकॉर्डिंग अभी हो रहा है ये डायरेक्टली नॉइस का जो VS104 earbuds है इसी से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। कुछ ऐसा आप लोग ऑडियो रिकॉर्डिंग क्वालिटी देखने को मिलेगा। यहाँ पे डायरेक्टली जो है इसी का ही जो माइक्रोफोन है इसी से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो आप लोग को अंदाजा लग गया होगा कि कैसी इसकी क्वालिटी होने वाली है if you want to record audio using this earbud.
तो अभी बात कर रहे हैं टच कंट्रोल की। तो टच कंट्रोल की बात करें, अगर आप लोग कॉल रिसीव करना चाहते हो तो यहाँ पे डबल टैप करोगे कॉल रिसीव होगा, डबल टैप करोगे तो उसको आप लोग डायरेक्टली रिजेक्ट करना है वो भी कर सकोगे। और किसी भी कॉल को अगर आप लोग को डायरेक्टली रिजेक्ट करना है तो यहाँ पे टच कंट्रोल को दो सेकंड तक आप लोग को रॉन्ग प्रेस करना है, उसके बाद ये डायरेक्टली आप लोग यहाँ से जो है रिजेक्ट कर सकते हो कॉल को। उसके बाद ट्रिपल टैप अगर करते हो तो डायरेक्टली जो है यहाँ पे आप लोग वॉइस असिस्टेंट को डायरेक्टली एनेबल कर सकते हो। उसके बाद कुछ भी पूछना है वॉइस असिस्टेंट से आप डायरेक्टली पूछ सकते हो। म्यूजिक कंट्रोल की बात करें तो यहाँ पे अगर म्यूजिक को पॉज प्ले करना चाहते हो तो सिर्फ आप लोग को लेफ्ट या राइट साइड में आप लोग को डबल टैप करना है, उससे प्ले होगा। डबल टैप करोगे तो फिर से जो है वो पॉज भी आप करना है कर सकते हो। अगर आप लोग प्रीवियस ट्रैक जाना है तो आपको लेफ्ट साइड की ईयरबड्स में जो है ना दो सेकंड तक टच प्रेस करके रखना है, वो डायरेक्टली प्रीवियस ट्रैक जाएगा। अगर आपको नेक्स्ट ट्रैक जाना है तो राइट साइड में जो है दो सेकंड तक प्रेस करना होगा, उसके बाद जो है नेक्स्ट ट्रैक में वो पहुंच जाएगा। तो अगर आप लोग को यहाँ पे वॉल्यूम अप करना है ड्यूरिंग म्यूजिक प्लेबैक तो यहाँ पे डायरेक्टली आप लोग को लेफ्ट साइड में डायरेक्टली एक बार टैप करना है, वो डायरेक्टली वॉल्यूम अप होगा। अगर आप लोग को लो करना है तो लेफ्ट साइड के ईयरबड में एक बार टैप करो तो वो डायरेक्टली वॉल्यूम लो हो जाएगा। अगर आप लोग ड्यूरिंग कॉल करना चाहते हो तो वो लॉन्ग प्रेस करके रखना होगा तो डायरेक्टली ये वॉल्यूम अप हो जाएगा राइट साइड में, और लेफ्ट साइड में वॉल्यूम लो करना है तो वहाँ पर भी लॉन्ग प्रेस करके रखो तो वो वॉल्यूम लो कर देगा। तो इस तरीके से आप लोग टच कंट्रोल को भी आसानी से आप यहाँ पे यूज कर सकोगे। तो अभी बात करते हैं यहाँ पे चार्जिंग की। तो चार्जिंग की बात करें तो यहाँ पे फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको मिल जाता है। तो 90 मिनट्स अप्रॉक्स यहाँ पे आप लोग को फुल चार्ज करने में लग जाएगा और 30 मिनट्स में आप लोग जो है आपके TWS को फुल चार्ज कर सकते हो, जो कि बहुत सही है। उसके बाद मैं अगर बात करूँ यहाँ पे इंस्टा चार्ज फैसिलिटी की, तो 10 मिनट चार्ज में ये लगभग 150 मिनट का आप लोग को बैकअप दे देगा 70% वॉल्यूम के अंदर। तो ये कंप्लीटली सब्जेक्टिव है कि कितना आप लोग यहाँ पे इसको यूज़ करोगे, कितने वॉल्यूम में यूज़ करोगे, तो उसके अकॉर्डिंगली आप लोग को बैटरी लाइफ मिलेगा। बट ऑन एन एवरेज कहें तो ये छः घंटा क्लेम कर रहा है कि TWS आपको बैकअप दे देगा, बट यहाँ पे लगभग आप लोगों को चार घंटे प्लस ही बैटरी बैकअप देखने को आसानी से मिल जाएगा, जो कि बहुत एक्सलेंट है। और अगर आप लोग को ये कभी कभार 10 मिनट चार्ज में इतना टाइम ये प्लेबैक दे रहा है तो ये बहुत सही है। अगर आप लोग पावर बैंक वगैरह कैरी करते हो, जर्नी वगैरह कर रहे हो, तो इंस्टेंट चार्ज करो आपके TWS को और आसानी से यूज़ करो, तो ये चीज़ बहुत सही है। और ये डिपेंड करेगा चार्ज आपके यूजेज के अकॉर्डिंग, आप कितना फ्रीक्वेंटली इसको यूज़ कर रहे हो, क्या आप कॉल रिसीव कर रहे हो, कितने आप लोग गाने सुन रहे हो, तो ये सारी चीज़ यहाँ पे डिपेंड करेगा। क्या ये TWS आपको लेना चाहिए? तो देखो यार, ये 999 के अंदर अगर आपको मिलता है तो आप आसानी से इसको ले सकते हो। गेमिंग के लिए मत लेना, अगर आप लोग गाने वाने सुनते हो, आपको उतना ज़्यादा हैवी बेस नहीं चाहिए, आपको सटल म्यूजिक चाहिए, आपको आसानी से कॉल्स वगैरह रिसीव करना है, बातें वगैरह करनी है, तो उसके लिए ये सफिशिएंट है जिसके साथ आप जा सकते हो। अगर आप लोग को बहुत ही बेहतरीन गेमिंग एक्सपीरियंस चाहिए तो यहाँ पे बोट का जो 191G है वो वीडियो ज़रूर देखना, वो एक एक्सेलेंट TWS है जो कि आप लोग गेमिंग के लिए यूज़ कर सकते हो ऑन ए बजट, तो वो जाके ज़रूर देखना। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया, पसंद आया तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर कर देना। मिलते किसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay alert, stay safe and bye bye.